हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 सो बीए समेस्टर सेकंड दी यो आपा पोईम्स कित्यां सी पीपाज सौंग ओसदी आपा अठ पोईम्स कर चुक्यां आई थिंक अपनिया दो येडी पोईम्स ने ओ रह गी हैं जिनना दे अपां सम्मरी लॉंग कोश्चन अते ओस दे रेफरेंस टू दा कॉंटेक्स टैड़ा ओ भी अपा करने ने सो अपा बाद दे विच करांगे सो नाल नाल आपा इनना पोईम्स दे वैरी शौट क्वश्चन ने येड़े ओ भी आप मैं सच एके अपां नवेड चल देया नाल ही चल देया ले चल दीया ना उचल देया न परूज़न देखो who was pipa ये आ सकते है अपनु question के pipa येडियो कौन है मतलब so जिस तरह के अपनु पता है poem अपपड़ चुक है देखो start कर दिया pipa was the name of an orphan girl एक अनाथ बच्ची सी की she was 14 years old मतलब 14 साल उस दी उमर सी की 14 years girl who worked in a silk factory silk factory ये बच्ची जो कम कर दी सी in the town of solo solo नादी जगा दे उपर स्थेत सी ओ factory she had to work long hours under terrible conditions मतलब बुरियां प्रस्थितियां ने बिच उसनू लंबा समा येडा कम मैं उसनू करना पहन दा सी very short question ने second देखो who sings the song and what does it explain मतलब येडा song है ओह कौन कहूं दा सी अते what does it explain किस तरह मतलब एह explain ये ने येडा song है किता गया so देखो पीपा is the girl who sings this song पीपा येडी ये लड़किया ओ गौंधी सी ये song the song tells about season time and also tells that all is right with the world ये है येडा song सी गा season दा येडा ओस दा spring season सी ये उस समें दा ओस समें नू season नू येडा मतलब रिप्रेजेंट करदा सी और ये भी दस दा सी के सारे world दे विचे मतलब सब कुछ और राइट है सब कुछ सही चल रहे है so येडा ये अपना question सी ये दा answer ये है what does it explain कि किस explain किस चीज नू explain करदा सी ये song येडा पीपा दा season नू belong करदा सी गा अगे देखो third what was the season of the year देखो केडा season सी spring season सी अपनू पती है start करदें देखो answer पीपा used to sing a song about the season time मतलब ओस समेदा येडा season सी गा season time ओनू येडा song ये उसना related हो गाउंदी सी it was the spring season of the year मतलब बसंत रुकता है येडी ओहो साल दी ओस दे बार येडा song उसना है पीपादा अगर एको fourth question what time of day has been mentioned in the poem मतलो time अजे डा time की रसी गया timing अपनू सबेरे सत्व येडी timing अपन रसी गया जिस तरंग इप पोई में दे रिच पड़े है देखो पीपा वाज दा गर्ल who used to sing a song about the season जो season दे बारे मतलब song काउंदी सी पीपा and it was the time of seven o'clock in the morning morning दा time सी seven o'clock when she used to sing जदो हो गाउंदी होंदी ती सत्व येडा time है जेडा है का सी हो fifth question देखो how did the hillside look मतलो hillside जेडिया किस तरह लग रही है सी है जा फिर एवी आ सकद है what is meant by dew-purled मतलो एस दा की मतलब सी dew-purled मतलब इस दा मतलब सी का जदो जेडा dew सी गा जदो गिर्दा सी पहाड यांदी साइड ते वो मोतियांदी तरह चमकदा सी गा जदो उसते सूर्ज ने किरना पहंदियां सी देखो the hillside was filled with dew and when the sunbeam touched them early in the morning जदो सूर्ज ने किरना पहंदियां सी उसते they looked like pearls pearls मतलब मोति मतलब जड़े तुपके ने ट्रेल दे ओ इस तरह लग दे जिस तरह की मोति होन sixth question देखो what do the lark in flight and the snails on the thorn signify मतलब किस चीज़ ने signify कर दे ने मतलब larks in the flight मतलब larks चटीरियां जनी हवा दे वे चुड रहे ने पंची और snails मतलब जड़े कीडे मकौडे ने ओह कंडियां दे ओपर की signify मतलब किस चीज़ ने कर दे ने तो देखो start कर दे आंसर the larks the snails and the girl people have to work मतलब सारे नों कम करना पहन दा है बेशा को lark है snail है कीडे मकौडे ने जा फिर लड़की पीप है in terrible conditions सारे नों बुरी प्रस्तितियां दे विचे कम करने पहन देने not only birds and insects सिर्फ पंची अते इंसेक्ट कीडे मकौडे ही नहीं but human beings also lead bad lives human being ने यडे ओभी मतलब बुरी जिंदगी है यडे यह बतीत कर रही है God gives strength to all to bear the burden of life जेड़ा प्रमातम है सारे नों strength देंदा है के जेड़ा burden है जिंदगी दा उसनों सहन कर सको but still life goes on पर फिर भी जिंदगी है हो चल दी रहन दी है goes on 7th question देखो explain the lines ए लाइन नों explain करने God's in his heaven all's right with the world ए एस लाइन नों explain करने जा फिर और theme of the poem theme भी पुछ ले जा सकती है तो देखो key explanation है इस दी these two lines tells the theme of the poem ए दो लेना इस दी poem the main theme है जड़ी हो उसनों represent कर दियाने life is hard but everyone the lark की कहरे life is hard for everyone जड़ी जिंदगी हर एक ले hard है गी सकता है हर एक नों मतल मसीवता हो दियाने the larks, snails and people lead a terrible life but God gives strength to all मतल सारे अखी जिंदगी बितीद कर रहने पर God आज़ा प्रमातमा सारे नों strength दे it is not true that everything is right in the world ए मतल सच नहीं हेगा के world दे विच सारा कुछ ठीक ठाक है these lines are ironically and are used to express discontentment discontentment होंदा है निराशा discontentment मतलब ए चीए निराशानू बतीद कर दियाने represent कर दियाने ए लेना मतलब आसल दे विच्छ वर्ड दे विच्छ सब कुछ ठीक नहीं हेगा life है जिए ओह स्ट्रगल पर ही है बत ए लाइना ने येडिया आइरनी कली ने आइरनी एक जड़ी ये व्यंग जड़ा हो कीता गयेगा के life है येडि बिलकुल सही सलामत चल रही है सो एसी गे पीपास सौंग जड़ी अपनी पोईमा ओस दे वेरी शॉर्ट कॉस्चन सिर्फ सेवन जड़ी कॉस्चन ने अपनों सिर्फ एही तुसी करने ने सो जेकर चंगी लगिये वीडियो तब वीडियों लाइक कते शेयर जरूर करो सो मिल दें अगली वीडियो लेके और उन तक देव इजाजत थैंक यू सो मंच